जी हाँ दोस्तों, आज हम फिर से बात करने वाले हैं धान की खेती के ऊपर कि कैसे आप कम लागत में ज़्यादा पैदावार कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं दोस्तों, मेरा नाम है नीलेश चौहान और आप देख रहे हैं Rnwoldpresent। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमने पहली वीडियो में आपको बताया था कि धान का बीज कैसे तैयार करके और उसके कैसे धान की रोपाई करते हैं। तो सेम प्रक्रिया वही रहेगी दोस्तों। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, धान का पौधा कुछ इस प्रकार से जब हो जाता है बड़ा तो उसे पुनः उखाड़ लिया जाता है और पुनः उखाड़ कर उसे जैसे पहले धान की रोपाई करते थे तो सेम प्रक्रिया वही रहेगी। तो पहले उखाड़ लेते हैं दोस्तों और उखाड़ कर हम इसे अलग-अलग कर लेते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हमने कुछ इस प्रकार से इसे उखाड़ लिया है और इसे अलग कर लिया है। और सेम प्रक्रिया के साथ जैसे हमने पहली वीडियो में बताया था कि आप खेत को अच्छी तरीके से बना लीजिएगा, उसमें डाई और पोटास या कोई भी आपके पास गोबर की खाद हो उसे डालकर अच्छी तरीके से आप उसमें छिड़काव कर देते हैं तो उसमें आप धान की रोपाई फिर से कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमने ये तैयार कर लिया अपना खेत और इसमें हम अपनी धान की रोपाई कर रहे हैं। तो सेम प्रक्रिया वही है दोस्तों, और आप इस प्रकार से करते हैं तो अच्छा खासा इनकम बना लेते हैं, क्योंकि आपकी फसल अच्छी होगी तो ये मार्केट में भी जाएगा और इसमें आपने कम लागत लगाई और ज़्यादा का मुनाफा हो रहा है दोस्तों, क्योंकि आपने एक बार रोपाई के फिर दोबारा उसे उखाड़ लिया और फिर उसे रोपते हैं तो आपकी कम लागत में ज़्यादा का इनकम हुआ ना दोस्तों, ज़्यादा की पैदावार हुई कि ना हुई, तो हुई तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिए कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, हमें भी तो पता चले कि आखिर हमारी वीडियो कहाँ तक जाती है। यदि आप हमारे चैनल में पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटे वाली बटन को ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे दोस्तों।
यदि आप हमारी पहली वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाके हमारी पहली वीडियो देख सकते हैं, जिसमें हमने धान की रोपाई की फुल डिटेल दी है दोस्तों।